सभी भाई बहनों और दोस्तों नमस्कार। दोस्तों उम्मीद है आप सब सही होंगे, खुश होंगे। और मैं कह, कहना चाहूँगा कि आप लोगों को ज़्यादा चिंता भी नहीं करनी चाहिए भाई, क्योंकि सभी काम हमारे अकॉर्डिंग हो रहे हैं, सब अच्छे काम हो रहे हैं, ठीक है। थोड़ा टाइम लगता है लेकिन काम सारे अपने अकॉर्डिंग हो रहे हैं। तो दोस्तों काफ़ी भाई बहनों के दोस्तों के मैसेज आए हुए हैं, इवन कॉल भी आई है, ठीक है, टेलीग्राम पे भी आए हैं, व्हाट्सएप पे भी आ रखे हैं कि सर आगे हमें क्या करना चाहिए, आगे क्या होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, खरकड़ी में हम गए थे जहां पर सीएम साहब आए थे, वहां हमारी एक डिस्कशन हुई थी कि 30 अगस्त से पहले पहले हमें पंचकुला जाना चाहिए HSSC के पास एक बार। तो उसके ऊपर काफ़ी मंथन किया, डिस्कशन किया, वो आपको सारी बातें मैं बताना चाहूँगा, ठीक है। और फिर आपको इसके बाद एक वीडियो में और बताऊंगा, क्योंकि वीडियो लंबा बन जाएगा तो लेंथी वीडियो अपलोड करना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि अभी दो दिन पहले ही हमारा एक कैंडिडेट गया है भाई, मेरा खास एक दोस्त है, वो जाके आया है HSSC बोर्ड में, उसकी भी अपडेट दे देता हूँ। और अभी कल, ठीक है दोस्तों, कल यमुनानगर में खदरी साहब से अपने चार पांच कैंडिडेट मिल रहे हैं। मैंने प्रवीण भाई से भी बात की है, तो प्रवीण भाई ने कहा कि जब चार पांच भाई अपने हैं जो यमुनानगर में ही और खदरी साहब से और अपने उसके मकान पे मिल रहे हैं भाई, गांव के अंदर ही, ठीक है दोस्तों। तो ये सबसे अच्छी न्यूज़ है। और जो भाई अभी दो दिन पहले मिल के आया है वो आपको मैं बता दूं उनके साथ क्या बातचीत हुई है। अब अपने अपने सोचने नज़रिया होता है, कुछ भाई बहनों ने बात की है उस भाई से, तो वो सोच रहे हैं कि सर ये नेगेटिव रिस्पॉन्स है। भाई ये नेगेटिव रिस्पॉन्स नहीं है, ठीक है। मैं आपको बता दूं, भाई ने जाके ये कहा, उस लड़के ने जो कनीना से गया था, ये कहा कि सर मैं अभी कमांडो की भर्ती तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है, आप क्लियर कट बता दीजिए, मुझे बहुत टेंशन होती है, आगे की भर्ती तैयारी नहीं की जा रही है, पड़ोसी लोग ताने मार रहे हैं, सीईटी की तैयारी नहीं हो रही है। उसने ये बात बताई जो कि आप हम सब अक्सर करते हैं और लाजमी बनता भाई करे भी गया यार, चिंता तो है, ठीक है। तो खदरी साहब ने जो बात बताई है उनको ये कही कि हमने रिप्लाई तैयार कर लिए हैं, बाकी कोर्ट है वो अपना काम करेगा, ठीक है। उनका क्या कहना हुआ भाई, थोड़ा सा क्योंकि वो लड़का अकेला था तो उन्होंने इस प्रकार ही सुलटा दिया बात को कि हम रिप्लाई तैयार कर लिया है और बाकी तो कोर्ट जानेगा और कोर्ट करेगा। तो इसमें काफ़ी भाई बहनों ने इस बात को नेगेटिव ले लिया, नेगेटिव ये ले लिया कि खदरी साहब इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं इस चीज़ में। भाई ऐसा नहीं है यार, इंटरेस्ट ले रहे हैं। अगर इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं तो मेरी कुछ बातें हैं, उनको आप थोड़ा सोच के और गहन मंथन करना, सोचना और आप बताना। दोस्तों मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है, गवर्नमेंट वकील को चुटकी भर देर लगती है केवल ये कहने में कि मैं इस बार नहीं आ पाऊंगा तारीख पे, ठीक है। और जितनी भी तारीख होती है वो डेढ़ महीना, दो महीना, इतनी इस प्रकार की डिले होती है। अब आपको पता है यार भाई, सवा घंटा यार अगर बहस चल रही है, गवर्नमेंट वकील सवा घंटा अगर बहस कर रहा है तो सीधी सी बात है यार, पॉजिटिव रिस्पॉन्स होगा तभी तो कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट भाई, केवल 10-12 दिन की क्या है तारीख दी है, ठीक है, 30 अगस्त वाली, तो वो भी इतनी लंबी चौड़ी मतलब तारीख नहीं मांगी, वो भी छोटी है, वो भी क्या क्या तारीख मांगी है भाई फॉर्मूले के बारे में, वो जो दो दो लड़कियों के जो यूँ लगा लो पांच शिफ्ट के दो दो लड़कियों के रैंडमली रोल नंबर जो दिए हैं और उनके ऊपर इक्वी परसेंटाइल का फॉर्मूला जो पूछा है भाई, वो तो यार HSSC बोर्ड ही बताएगा ना, समझ रहे मेरी बात? श्रुति जैन कैसे बता देगी यार? हालांकि वो शेरनी है, मैं आपको ये फिर से कहूंगा, अकेली वकील ने सभी अनसिलेक्टेड प्राइवेट वकील के छक्के छुड़वा रखे हैं, मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि प्राइवेट वकील भी अब ये कहने लगे कि हम तो डाटा के बेस पे काम करते हैं भाई, ठीक है, तो अब यार कितने दिनों तक करेंगे डाटा बेस पे, तो बात सच्ची होगी ना, तो इसलिए मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। काफ़ी अनसिलेक्टेड भाइयों ने ये फैसला लिया है कि हम अपना एडवोकेट भी चेंज कर लें। भाई एडवोकेट चेंज करने की क्यों बात उठी सोचो आप, इसलिए उठी क्योंकि प्राइवेट वकील जो उनके अनसेलेक्टेड वकील थे उन्होंने बोल दिया कि हम क्या करें, हम तो डाटा बेस पे काम कर रहे हैं और सारा केस अब सिलेक्टेड के पक्ष में जा रहा है, 90% केस सोल्व हो चुका है। ये बिल्कुल पुख्ता रिपोर्ट बता रहा हूं मैं आपको, कभी सोचते हो बना के बात बोल रहा हूं, समझ गई मेरी बात, ठीक है। तो इससे क्लियर हो गया कि हमारा 90% केस सोल्व हो लिया, तो 10% केस के अंदर भाई केवल स्टे हटवानी है, ठीक है। अब देखिए मैं ये न्यायाधीश तो हूं नहीं कि आपको ये बता दूंगा कि 100% स्टे हट जाएगी। भाई गवर्नमेंट की काफ़ी काफ़ी क्या है स्कीम होती हैं, ठीक है। हो सकता है कि अगर मान लीजिए तुरंत स्टे हट जाए तो फिर गवर्नमेंट को भाई ये सफाई देनी पड़ जाए कि हम लोग कहेंगे अब ज्वाइनिंग करवाओ ज्वाइनिंग करवाओ। तो देखिए पंचायती चुनाव के नज़दीक आने के बाद भी मतलब थोड़ा सा सिस्टम को खींचा जा सकता है। लेकिन मेरे पास जो रिपोर्ट आई है, मैंने काफ़ी लोगों से पूछा है, जो भाई यूँ लगा मेरे काफ़ी खास बंदे हैं ना, काफ़ी खास लिंक है, उनसे बात निकल के आई है कि सितंबर के एंड तक, वैसे उन्होंने तो कहा था मिड तक, लेकिन काफ़ी माइंड मैंने अपना भी सेट किया कि ये होगा ये होगा ये होगा, ठीक है। काफ़ी भाई बहन कह रहे हैं कि पंचायती चुनाव तो सितंबर में नहीं है, भाई उससे पहले ही आप लोगों की ज्वाइनिंग करवाई जाएगी ताकि एक पॉजिटिव जाए, ठीक है। तो देखिए काफ़ी लोगों से पूछा और ये निकल के बात आई है कि भाई ज्वाइनिंग आप लोगों की सितंबर तक हो जाएगी और 100% तो मैं नहीं बोल पाऊंगा, देखो वो गवर्नमेंट की क्या स्कीम है और कोर्ट अगर सेटिस्फाई हो जाता है भाई, क्योंकि अब तो यार छोटी सी बात पूछी है जो कि बिल्कुल रिप्लाई हो सकता है, ठीक है। अगर जज साहिबान को अगर वो बात जल्दी समझ में आ जाती है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और छोटी सी बात रही है, 90% सारे किस्से सुलझ चुके हैं भाई। अगर वो किस्सा अभी सुलझ जाएगा, छोटा 10% बचा है, तो 101% कहूँगा मैं स्टे हट जाएगी। दोस्तों खुश रहो, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।